हेलो नमस्कार दोस्तों मैं वीके सर्मा गुरूकुल कंप्टिशन क्लासेज के ज्यूटीव चेनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ मैं आपके लिए लेकर आया हूँ करंट अफेर का सेशन तो फर्स्ट कोश्चन हमारा हाल ही में उत्राखंड का सबसे बड़ा जैवे विवेता पार्क कहां स्तापित किया गया है यह हल्दवानी उत्राखंड के अंदर स्तापित किया गया है जब बात उत्तराखंड की आए तो उत्तराखंड की कैपिटल है देरादून और सीम है त्रविंदेंस रावत और गवर्नर है बेवी राणी मौरे और उत्तराखंड की गरीसम कालीन राज़ानी गोशित किया गया गया है नेक्स्ट कॉश्चन हमारा हाल ही में किस राज्य में इस्तेमाल किये गए मास्क को डिस्पोज करने के लिए बिन नाइंटीन लॉंच किया गया है ये किस स्टेट ने लॉंच किया है केरल ने किसने किया है केरल ने मुहम्मद गवर्णर कौन है आरिव मुहम्मद और इसकी सीटों की बात करें तो लोक सबा की सीट है इसकी 20 और राय सबा की सीट है इसकी 9 और विदान सबा की सीटों की बात करें तो 141 केरल के अंदर पेरियार वन्यजीव अभ्यारन और पेरियार नदी परियोजना और पाल घाट दर्रा और विलोकना इंजन की खोज आई आई एम के द्वारा की गई थी ये कहां है केरल में केफोन नामक मुफ्त इंटरनेट सेवा स्टार्ट की गई है केफोन क्या केरला फाइवर आप्टेक्स नेटवर्क लगवग पंद्रे सो करोड के करीब इसमें इसका खर्चा आया है केरल की पहली मैले डी जी पी है आर सिरी रेखा और इसके नए मुख्य सचे भी बनाए गई है केरल के विश्वास मेहता विश्वास मेहता और फर्स्ट नमर पर बात करें तो कौन है यूएस है सेकिंड पर ब्राजील है और थर्ड पर कौन है रसिया और भारत में सबसे ज़्यदा परभावित राजी कौन सा है महरास्ट के अंदर सबसे ज़्यदा कोरोना पीडित लोग हैं नेक्स्ट कॉस्चन है हमारा हाल ही में किस राज सरकार ने दिव्यांग आंगनवाडी कारे करताओं को कोरोना यूद्धाओं का दरजा दिया है किसने दिया है मद्दे प्रदेश ने जब मद्दे प्रदेश की बात आए तो मद्दे प्रदेश की कैपिटल है भोपाल और स फैंक्स मॉम नामक विरिक्षर ओपन कारे करम भी स्टार्ट किया गया था अभी अभी और कुसल सिर्मगों के लिए रोजगार सेतु योजना भी स्टार्ट की गई थी और जीवन अमरित योजना भी स्टार्ट की गई थी किसके लिए की गई थी इमिन्यूटी बढ़ाने के लिए और मुख्य मंत्री जन कल्यान योजनाभी कहां स्टार्ट की गई थी मद्यपरदेश के अंदर ही स्टार्ट की गई थी इस कॉश्चन से इतनी ही जानकारी मिलती है नेक्स्ट कॉश्चन हमारा हाल ही में जारी किये गए खादय सुरक्षया सूचकंक में कौन सा राज्य पहले स्टान पर है तो गुजरात पहले स्टान पर है कौन सा गुजरात पहले स्टान पर है जब और यूटी की बात करें यूटी के अंदर पहले स्टान पर कौन है चंड पे Sears पे कौन सा है सिर्उच पे है गुजरात और UT के अंदर सिर्उच पे चंडीगड और सबसे निचले स्थान पर है गोई और जब बात गुजरात की आहे तो गुजरात की कैपीटल है गांधी नगर और C.M. है विज रूपानी और गवरनर कौन है आचारिय देविर्थ यह अगस्त दोहजार पंद्रे से हमारे गवर्नर है और अभी-अभी F.S.S.A.I के नए अध्यक्स बनाए गई है अरुन सिंगल को अरुन सिंगल जी नेक्स्ट कॉश्चन हमारा हाल ही में किस पिरसिद फुट वॉल खिलाडी का निदन हो गया है टोनी ड्यून टोनी का बिलाल निदन हो गया है ये कौन थे ये एक पिरसिद फुट वॉल खिलाडी थे नेक्स्ट कॉश्चन हमारा हाल ही में गुल जार दहलवी का निदन हो आए ये कौन थे ये एक कभी थे हाल ही में कारगो इंटरनेशनल के बरांड नेमिस्टर कौन बने है हाल ही में कारगो इंटरनेशनल के बरांड नेमिस्टर न्युक्त किये गई है सौनू सूद जी जैसे रियलमी के बरांड नेमिस्टर कौन है सुरिद्ध कपूर JBL का कौन है, सारा अली खान, एडिडास का कौन है, मानुशी छिलर, पूमा का कौन है, करीना कपूर Next question हमारा अनसुमान सर्मा कोबर्तमान में किस बैंक के निदेशक बनाए गए है IDBI IDBI बैंक के निदेशक बनाए गए है IDBI की स्तापना कब हुई थी 1964 में 1964 के अंदर इसकी स्तापना हुई थी और इनके headquarter की बात की जाए तो मुंबई के अंदर है और इनके CEO कौन है, राकेश सर्मा Next question हमारा वर्तमान में सहकार मित्र योजना का सुबारम किस ने किया है ये किया है, नरेंदर सिंग तोमर ये वर्तमान में किर्शी मंत्री भी है तो दोस्तों, गुरुकुल कमटिशन क्लासिज को share, subscribe और like करना ना भूलें Thank you so much, मिलते हैं next video के साथ